उज्जैन के सहर काजी ने प्रसाशन को धमकाने की कोशिश की लेकिन अब वो समय नहीं रहा जब प्रसाशन इन जिहादियों से डरेगा और हिंदू इन से घपराएंगे अब वो समय है जब इन्हें चेताया जा रहा है देखिए दोनों वीडियो एक उजयन के काजी ने जो धमकी दी वो और दूसरा उसके प्रति उत्तर में महराज ने उसे और उसके पूरे समाज को चेतावनी दी कोई वो निया जो नहीं पहले ये खतम होना चीए उसे वागता है ये खतम होना चीए उसे वागता है पहले ये खतम होना चीए समाजार बत्रों के माध्यम से पता चला है कि कल अच्जिन में मुस्लिम समुदाई के शेर काजी ने प्रसाशन को, जिलादिस मोदई को, एसपी को, राजशाशन को और मत्यप्रदेश के समस्त लोगों कहा कि 15 मीट में सेहर की फिजा विगड़ जाएगी तो मैं सेहर काजी से कहना चाहता हूँ कि 2007 में आपने बात कही दी कि सेहर की फिजा विगड़ जाएगी उसी दिन से आपकी फिजा आपने विगाड़ दी थी, जो आज तर ठीक नहीं हुई है आपने फिर धमके दी ओवेसी जैसी, आप यहां आतंक फेलाना चाहते हैं आप लोग आप लोग शान्ती भंग करना चाहते हैं, आपने यसी धमकी दी है आपको पता नहीं, अच्छे जिले में 25 लाग हिंदू रहते हैं, यहां सादो सन्त रहते हैं, यह महाकाल बगवान का मंदिर है आपने सिधे-सिधे, शिवराश सिंग चोहान की सरकार को दबाने का प्रियास किया और शान्ति भंग करने का प्रियास किया है आपने जिलादीस महोदई को धमकी दी है और मैं प्रसाशन से कहना चाहता हूँ खुले मन से जिनोंने धमकी दी ओवेश्ची की भाती इनका भी घर मकाम तोड़ा जाए और इनको भी नगर से बाहर किया जाए क्योंकि जो व्यक्ती दंगा भढ़काने की बात करेगा सामपरते की हिंसा भढ़काने की बात करेगा उसे मद्यप्रदेश में रहने का कोई अधिकार नहीं है मद्यप्रदेश के साथ करोड हिंदुओं सुन लो जहां भी ऐसा मोलाना काजी कहता है कि 15 मिट का समय दो उसे तत्काल उठाकर बाहर फेट दो किसी से डरने की जरूरत नहीं है अब हिंदू समाज किसी भी परिस्तिती में मार नहीं खाएगा नाहीं किसी क्या आतनक को सहन करेगा जो भी अपरा दिये सासन प्रसासन इनको दंड़ दे इद के दिन इनके यहां सिमय खाना नेता हमारे बंद करे प्रसासनिक अधिकारी इनकी गुलामी करना बंद कर देवे सिर्फ अपना कारी करे अपनी ड्यूटी करे और प्रदेश में किस प्रकार से शांति कायम हो सकती है उस प्रकार की व्योस्था बनाके रखने का प्रियास करे। इसने कई वार इसके समुधायिते लोगों ने हमें जान से मानने के धम्की दी है। मैं इसको साछेट कर देना चाथा हूँ कि मद्दि परदेश में जिस दिन तुमने ने हमारे उपर रेत के दाना फेकने का प्रियास गया मद्य प्रदेश में इतने कप्रस्तान बनेंगे कि दफनाने की जगे कम पड़ जाई और यह धमकी दोबारा मत देना प्रसासन को ना किसी हिंदू समाज को अब तुम्हारी बरदास करने वाला कोई भी समाज में नहीं है और नहीं तुमारे सुनेगा जै महकाल